यो उट्शूब गेई इसके से आपसो भी लोग वेलकम बैक टो दर गेमडेग वीडियो तो कई सारे अच्छे हम लोग दुबार से के लिए चाहरे हैं गोस्ट इकॉन ब्रेक पॉइंट तो आपसो भी लोग को याद होगी लास वन एपिसओड में हम लोगो ने एक अपने फ आपसे प्रेंड हमें मिला था जो दोस्ट मिला था वह कह रहा था कि याँ क्या क्या करना है यहां पर से कैसे बाहर निकल नहां से चयुड़ा घार चोड़ो जू भी है अभी नहींग फाइंड करने चाहा है जेस इसकेल को मतलब आपको पता ही हम लोग काफी डाइम से जेस करने थे तो वो तो फिलाल मैंने कठे कर ले थे लेकिन अभी मेरे को एक दूसरी जगह पर जाना है तो सबसे पहले ना देखो हर मैं पैदल तो जाने नहीं वाला सामने एक हेलिकॉप्टर खड़ा हुआ है और इस हेलिकॉप्टर को लेने के लिए मुझे कुछ बंदों को मार और यहां पर एक सोलजर ना सामने की तरफ में गया तो यार मैं इसको कैसे मारो को में को मारने गोली चलाने में बहुत ज़दा डर लग रहा एक के मैंने फिलाल हेडशॉट बजाए को से डाउन कर दिया एक बहुत ज़दा पीछे है एक बारी पसने तो मस तरीके से निशा देखो बाइसाब वहां से मिनी गन चला रहा है खड़े होंके और मैं उसको ढख से गोली भी नहीं मार पा रहा भाई यहां पर एक बंदे नहीं है बहुत सारे रुग जाव रुग जाव कोई दिक्गत की बात नहीं है बस ना देखो क्या है कि अभी इस गेम में हाली कॉप बूत बना दूँगा यहां पर आगे तरफ में यह रोबर्ट वाले जो टैंक है यह बहुत ज़दा खतरना होते हैं अभी फटवट से मैं यहां पर इस हेलिकॉप्टर में जाना है कुछ भी करकर अगर मैं एक बार ही हेलिकॉप्टर में बैट गया तो तो मैं यहां से निकल सब्सक्राइब करते हैं यहां पर एक तम अराम से उतरवा देता हूं अभी इतना ज़्यादा को रहते हैं यहां पर एक दम अराम से उतरवा देता हूं पर फिलाल मेरे साफसे यह पुराने दिन के सीनह है ओभाई सब यह क्या सीनह यहांपर कोई लडकी मरी हुई है और यह जो बंदा है ना यार इसके साथ एक मतलब पुरानी यादे जुड़ी हुए है कुछ नॉमैड गी तो यहां पर भी आप देख पा रहे हो एक बंदा यहां पर खड़ा हुआ और यहां पर लग रहा है इसने किसी लड़की को मार दिया है अब यह जो चीज है यहां पर यहां पर यह जो बढम यार नाम का दोस्ता लेकिन अभी उस वाले आइलेंड में जाकर यह शायद से बाफ ही बड़ा एक टाइप से ना टैर्रिस टाइप बन चुका है और यहाँ पर इसको बहुत जदा गुस्ता चड़ गया इसके उपर ओ भाई यह क्या इसने मतलब कि अपनी टीम के बंदे को मार दिया अब देखो काईस यह ना अभी के सीने यह पुरानी आदे और यह जो वाकर ना बतलब कि जो वाकर नाम का बंद है वो पहले अपना दोस्त हुआ करता था लेकिन इस वाले आइलेंड में आकर वो एक टाइप से अपना भी दोस्त लिया अपना वो दुश्मन हो चुगा है हमें उसको मारना है यहाँ पर वो पता नहीं क्या करना चाहता उसका प्लैन क्या अभी सब कुछ पता चलेगा करना लेकिन वह वाला जापनेंड हमें आगे और चलने वाला है लेकिन उससे पहले ना हमें कॉंटीनु करना पड़ेगा यह वाला में जिसके अंदर हमें फांड करना है अब देखा और, वाकर को फांड करने के लिए सबसे बहले हमें कीसी एनिमी ओफिसर को इंटरोगेट करना पड़ेगा जो कि हमें उसकी बेस लोकेशन बताये है जहां पर वॉकर रहता है त्वी जल्दी सेfish एनिमी ओफिसर को पकड़ते है एक काम करते हैं ये वाला mission है काफी मुष्किल हो सकता रच Child अब हम आपन तो हेलिकॉप्टर में तो मुझे कोहरे से कोई दिक्कत की बात है नी तू कि याज भी फिलाल में अपनी गाड़ी बखाते बाते पोच्छी में लोग सीधा जेसिकल फाउंडेशन पर अब हमाई ना किसी एनिमी ऑफिसर को इंटैरोगेट करना था वो चीज तो कि बिल्डिंग है अभी मुझे इस बिल्डिंग में भी करेक्ट लोकेशन नहीं पता कि मुझे कहां पर जाना है लेकिन हार इतना पता है कि मुझे इस एरिया को इन्वेस्टिगेट करना है कहा चोड़ा अपना बीरन ड्रोन फटावर्ट से में बंद करता हूं और जल्दी पर जाएक तरफ में एक सिविलीन जा रहा है अगर मैं से बात करूं तु भाई सब डर भी मेरे सब चुल में कितनी चोड़ है रोबोट अचा अचा ब डरा सामने से देखा तो इससे डर लगा लेकिन यहां पर मैं से क्या ही बात करूंग है से हम लोग कुछ बात नहीं कर सक यहां पर मैं शाहर से पहले आया था एक बारी पाता नियार मुझे समझनी आ रही और गाइस यहां पर ने एक सीडी जा रही है अगर मैं सीडी पे चड़के उपर जाऊंगा तो क्या पता जो अंदर जाने का रास्ता है वो उपर से हो मतलब बाई कुछ कहा नहीं सकता है भी जगह के बारे में हो सकता है नीचे बेस्मेंट में भी हो लेकिन इतना मुझे लग रहा है कि यहीं कहीं पर है आसपास अभी फटावट से हम लोग एक दम धीरे दीरे चलते हैं उपर और देखते हैं कि आखिर कार जेस इसकेल हमें कहां पर मिलता है तो गैसरी देखो यह वाली जो बिल्डिंग है यह अंडर कंस्ट्रक्शन है तो मेरे साब से इनको इन्वेस्टिगेट करने का कोई भी फायदा नहीं होने वाला और मिरे को समझ नहीं आ रहा कि मैं यहां पर इस बिल्डिंग के अंदर एंटर आकिर कार होँहांसे पर इन लोगों ने ड्रोन देख लिया ओ भाई गड़वट होगी ई तुरी मेरा ड्रोन ही तोड़ दिया शिट यार ये तो बहुत ज़दा घडबड होगी लेकिन ना इतना तो हम मैं समझ गया हूँ कि यहां पर सिक्योरिटी बहुत ज़ाद है बाई साथ पहले मेरे को लग रहा था कि यहां पर सिक्योरिटी नहीं है अब मेरे को तो अब बहुत ज़दा खतरनाक सीन अब यहां पर होने वाला है बस ना मुझे जल्दी से नीचे की तरफ में चलना है बहुत ज़दी से लंबी लैडर है वरना तो मैं सची बता रहा हूं कूच जाता अब जल्दी से एकदम अराम से मैं स्लाइड करके नीचे की तरफ में निकल लेता हूं सामने की तरफ से काफी सारा सिक्योरिटी गार्ड भी आ रहे होंगे तो मुझे उनसे भी बचके रहना पड़ेगा अब यहार बहुत तकड़ा सीन हो गया मतलब कि हम लोग ओल्मोस जेस स्केल के पास पहुच चुके हैं अभी जल्दी से चल कर देखते हैं कि अंदर क्या सीन है भाई सोचो जिस बंदे को हम लोग इतने टाइम से ढूंड रहे हैं फाइनली वो बंदा हमारे हाथो लग चुका है यार इतनी जादा सीन्या किसले बना राखियह भाई इतनी ऊची बंडिंग भाई खतरनाख है जेस स्केल को बिचारे को उसी की बंडिंग के अंदर जो की अंडर कंस्रक्शन दी उसी के अंदर किंड़ाप कले और इसी ने मेरा ड्रॉन तोड़ दा और भाई सब यह अंधेरे में बंदा खड़ा हुआ मेरे को दिखनी रहा ओ भाई इतना जादा अंधेरा कियों है अंदर मेरे बोहत ही बुरी तरह पड़ेगा और मेरे को अभी हील करना पड़ेगा हीलिंग के लिए मेरे पास फिलाल तो है तो हील लेकिन अभी तिनी जादा डैमेज हुई नहीं है और यहां पर मैं आप मत चोड़े हो ना वरना यूँ गोली आपके मत्य में बजा दूँगो ठीक है यहां पर नहीं काम करता हूं थोड़ा सा मैं पानी पी लेता हूं क्योंकि यहां पर नीचे की तरफ से काफी सारे बंदे आरे बहुत सारे बंदे नीचे हैं यानि की सब कुछ एक तम बढ़िया चला है और सामने से एक और बंदा आया वाई मेरी गन रिलोड़ हो रही है अभी मेरे चोट लग चुकी है अभी ना मेरे को फटावाट से बैंडेज ल है अब चाहे जो मर्जी आजाओ मेरे पास एमो भी बहुत ज़्यादा गन भी बहुत ज़्यादा बढ़ी है तो गईसर देखो यह जो जगाया ना यार मुझे बहुत ज़्यादा अजीब से लग रही है और अब तो आगे जाने में डर लग रहा है पता नहीं चलते-चलते कितना ज़्यादा बेसमेंट में आ गया हूँ और मुझे पता है क्या लग रहा है कि आगे चल करना मुझे हाई सिक्यूरिटी मिलने वाली है क्योंकि जो वाइट वाली आप लोगो देख पा रहे हो ना यह सारे वुल्फ वाली जो सिक्यूरिटी वाली जो गैंके बनते है जो कि ओ भाई यहाँ पर इतने सारे सिक्यूरिटी गार्ड है और इन्होंने मुझे देखा नहीं इनको डाउन तो करना ही पड़ेगा तो इसलिए यहाँ पर मैंने एक के शोर बजा दूसरा वाला यहां से भाग के आएगा आज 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 बेड़ा जैसी मारते हो ना हेट शॉट तब जाकर एक बंदा डाउन होगा तो अभी फटाफट से हम लोग चलते हैं थोड़ा सा और आगी तरफ में और यहाँ पर एक बंदा हो रहा है मेरे पास एमो कम होगी का यार रिलोड कैसे बाई एक सिकिन रुख जाओ रुख जाओ रुख जाओ आगे अगर मैं जाओ ना एक बंदा यह पर खड़ाओ निकल गंजे भाई सब इसके पास तो हैलमेटी निया कैसे नकली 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 तो इधर आगे सब गंजे को दिखकर तो ऐसा लगता है ना कि इसके सिर्फ हैट शॉट ही पड़ेगा और यहाँ पर यह देखो यह देख है कि जिस जगह से आया था मैं उसी जगह पर वापिस जा रहा है नहीं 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 यह एक दम अलग जगह भाई यह पूरी की पूरी डिफरेंट लोकेशन है और यह देखो गाईज यह वाली गाड़ी है जो कि हमें हमेशा आकर मारती थी उस जगह उपर भाई सची में यह तो तीन तीन हो तीरी भैस की यहने मारना बहुत जगह भाई सब्सक्राइब कर दिया है और यहां पर गरनेट डाल दिया भाई साब यह तो बहुत जगह दा देंजरस है अभी मेरे को बहुत जगह ध्यान से इनसे फाइट लेनी पड़ेगी अब मैं काम करता हूँ ना अप यहां पर इसके पास से मुझे एक बूट मिल गया है इनके जूते में पहल ने तो शाय से गृप वगएरा अच्छी बन जाए यहां पर फिलाल सारे यह शूस बेगारा लेकिन यह जो नहीं वाले मिले पहले से तो ठीक है और यहां पर में कोई हैलमेट मिला था यह वाला प पर अभी यह वाला गेट कोन खोलेगा अभी फट फट से चलते हैं हम लोग अंदर की तरफ में और यहां पर यह क्या है एक सिकेंड कुछ तो कड़ पड़े है ओ भाई यह जैसे स्केल मेरे को लग तो रहा है लेकिन थोड़ी सी अलग शकल लग रही है ओ भाई साफ फाइन इसी का employee था कोई अभी फिलाल यहां पर इससे बात होगी है तो चलो गाईज यहां पर ना अभी मैंने जैसे स्केल को बोल दे कि तुम मेरे साथ चलो वरना ना यहां पर यह लोग तुमें मार देंगे तो चलो गाईज जिस बंदे को में ढूंड़ना था यह ना एक बहुत है मतलब कि ना यहां के जो soldiers है ना वो इसका use कर रहे थे इसके थुरू ना वो तगड़े तगड़े weapons बनवा रहे थे क्योंकि ना इसके बास बहुत ज़दा दिमाग है बहुत ज़दा जीनियस बंदा है यह तो guys यहां पर मिरको लग रहा है पीछे की तरफ से कोई तो आया बाई साब इतर से ओधार स्मोक गरनेट आ गया बाई कोई तो खतरनाक बंदा यहां पर आ रहा है इसमोक गरनेट किसने फैका बाई यहां पर कोई दिक्कत की बात नहीं है दुमारा जो नोमैड है ना अभी सब का मूथ ओड़ेगा लेकिन यही जो चीज का है वो क्या है ओ बाई साब यह रहा वोकर फाइनली देखो भाई यह जो वोकर है ना इस टाइम पर इस गेम का सबसे बड़ा विलन है लेकिन यह पहले हमारा दोस्त हुआ करता था अपनी बराबरी का यह बंदा लेकिन और अभी ना यह गलत तरीके से बहुत जदा आगे बढ़ चुका है म बाई यह कहा है अब भाई साब जो जाय हिल तो खुद इसके साथ है और यह हमें कह रहा था कि हम उसकी बाई साब यह बहुत खतरनाक बंदे है यह बहुत खतरनाक है ओके तो मुझे तो नहीं लगता कि हम लोग अब यहां से निकल सकते हैं और यह अपनी पिस्टल रिलोड कर रहा है और मेरे को लग रहा है कि J.S.S.K.L. के मत्थे में या फिर नॉमैड के मत्थे में पिस्टल पढ़ने वाली है तो भाई साथ यहाँ पर बहुत गलस सीन हो गया है यहाँ पर Walker कह रहा था नॉमैड को कि तुम हमारे साथ जो इन जा कोई दिककत की बात नहीं है लेकिन यहाँ पर इसने मना कर दिया ओए यह क्या चीज थी अबे बुलिट प्रूफ है यह तो इसको पागल बना दिया कि यह क्या चीज थी में इसको समझनी आई यहाँ पर देखो मैंने कहा था नहीं यह जो बंद है बहुत ज़्यादा जीनियस है लेकिन यहां पर यह जो इसमें दिमाग चला है ना बहुत ज़्यादा खतरनाक था मतलब कि ना पूरे का पूरा बुलेट प्रूफ ग्लास उसने पता नी कम में ऐसी चीज़ बना रखी दी और हो कम में ऐसे उठा दिया और उसको पता ही नी चला वो मारने तो आया था नोमैड को लेकिन यहां पर यहां पर देख पारे हो अभी फिलाल नोमैड एंड जेसे स्क बाहर तो आचके और यह ना बहुत ज़्यादा डर रहा है तो अभी ना फटा फटा हमेना जेस स्केल को इस जगह से बाहर तो निकालना है लेकिन हमेना इसको लेकर पोचना है सीधा उस जगह पर जहां पर हम लोग एक सीक्रेट केव में चुपके नहीं रह रहे उस जगह अभी ना हमें से जल्दी से जल्दी लेकर पोचना है अब देखो जेस स्केल अगर हमारे साथ आ गया ना तो यह ऐसे ऐसे वैपन्स बना देगा ना कि वॉकर भी कुछ नहीं कर सकता क्योंकि आपको पता हुआ जेस स्केल यह बहुत ज़दा जीनियस आदमी है ये बंदा भ जो यह ना बहुत ही जाता बढ़िया बनता है ये ना हमसे सोरी बोल ला है अब आपको याद दो का पहले एपिसोड में हमारे जो हेलिकॉप्टर क्रैश होए थे वो सारे के सारे हेलिकॉप्टर ड्रॉन्स नहीं क्रैश करते है उसकी पंकड़ियों पर टक्कर मारके तो यह कहे रहा है कि यहना सारे के सारे ड्रॉन्स नहीं बनाये थे लेकिन इससे जवड़जस्ती बनवाय थे कहले अब भाई देखो यह कह रहा है कि यह बहुत ज़ड़ा बढ़ी गड़-ड़ की बाता है बस यार हमें ना अपने पास कुछ बंदों की जरू होता है कि ताकि हमारी टीम जो है नो वो थोड़ी सी बड़ी हो पाए और यहां पर अभी फिलाल मैंने अपना हेलिकॉप्टर तो यहां पर लाकर खड़ा कर दिया है और जिसकी पंकड़ी भी तूट चुकी है तो भी ना जल्दी से वोकर को यहां पर अंदर सीक्रेट केव में लेकर चलते हैं वाई सक्ची में आज आ गया सली मचा तो की काई सर अभी फिलाल यहां पर बहुत ही बड़ी सीन हो चुका है मतलब कि यार अभी जेसे स्केल हमारे साथ आ चुका है जो की हमें बहुत ही बड़ी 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 वैपन्स भी बना कर देगा शाय से आने वाले डाइम अगर इसको समान मिलेगा तो लेकिन आज सबसे खतरनाक चीजी है कि जो वोकर है जो अपना भाई था अभी वो बन चुका है अपना दुश्मन यानि कि जो भी हमारी में फाइट चलने वाली है वो चलने वाली है वोकर से अब उसके पास जाने से पहले ना यहाँ पर एक बारी मैं चल लेता हूँ पीछे की तरफ में जेस स्केल से बात करते कि आगे हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए और यहाँ पर यह जो रास्ता जा रहा है ना काफी जदा अंधेरा हो रहा है यह देखो यहाँ Dr.Fox की भी बेटे भी बैठी ही है अब इना यहांगाँ पर Dr.Fox और जेस सक्राइर मिलके मेरे यहांद थी तगड़े पांपड़े इन्वेंशन करने वाले है फिलाल यहांगाँ पर मैं एक बार यह नहीं बात करते हूं तो यहां पर जाकर ना में किसी से बात करने है कोई यहां पर लड़की है और वो हमेना AI system जो होता है मतलब की artificial intelligence जिससे मतलब जो drone वगारे जो automatically काम करते हैं उस चीज के बारे में कुछ पता चलने वाला है खैर इतना मुझे भी समझने आया लेकिन जो बाकी चीज है ना वहीं चलो काई सब्सक्राइब लोग इस वाले helicopter के अंदर बैठते हैं मुझे डर यह लग रहा है कि इस वाले helicopter की जो पंकड़ी है वह सामने वाले helicopter से नहीं टक रहा है चलो यही चीज मैं चाहता था और से वही हुई और अभी ना में यहां सा जाना है साड़े 8 km दूर दूसरे island पर एक बर ही मैं मैप में चेक कर लें तो मैं सही जा रहा हूं तो अभी ना बस हमें सीधा सीधा जाना है वहां पर एक blake's law आएगा मतलब कि ना वहीं पर हमें जाकर रुकना है और वहां पर उस एडिया को अच्छे से investigate करना है वहां पर उस लड़की को तुड़ने और उस इसकी बीच में काफी सारी building है और यहीं कहीं पर लड़की भी छुपी हुई है मतलब छुपी हुई नहीं है वह यहां पर नॉर्मल ही रह दी है पता नहीं क्या सीन है वह में आगे चल कर ही पता चलने वाला है तो उस लड़की से हमें बात करने हैं और सारी सारी AI information collect करने है और यहां पर देखते ही देखते हैं सुबह भी होने वाली है अभी फटवर से हम लोग यहां पर आगी तरफ में चलते हैं और मुझे पता है डर क्या लग रहा है कि यहां पर जितने भी security guard है इनको मैं मार तो नहीं सकता है मतलब हम लोग हमेशा क्या करते थे कि पहले बंद कुछ इस तरीके से कि किसी को भनक भी न चले कि यहां पर कोई terrorist आया हुआ है और जैसे agent 47 करता था था इन्वेस्टिकेशन सेम उसी तरीके से भी मैं इन्वेस्टिकेशन करने वाला हूँ अभी ना फटवर चलते हैं हम लोग आगी तरफ में यहां पर फिलाल कोई मैम बैट के लिए और यह कहरे कि मुझे उसके बारे में करेक्ट लोकेशन तो नहीं बता लेकिन जो उसका ओफिस है वो एकदम टॉप फ्लोर बर है और यहां पर में को समझ नहीं आ रहे हैं यह बंद कंप्यूटर में क्या कर रहे हैं बच्ची है बच्चे नी चलाते हैं बंद के अ के बंदना होगा लेकिन यार यह तो एक टाइप से पूरा का पूरा इंपॉसिबल है वाई तो गाईस यार मुझे ना अभी समझ नहीं आ रहा कि मैं यहां से उपर कैसे जाओंगा क्योंकि हर सीडी के सामने जितने भी सिक्योरिटी गार्ड है जितने भी सोल्डर्स हैं वो क्या करना चाहिए कुछ भी करके मुझे टॉफ फ्लॉर पर पहुचना है वो देखो जो एकदम करेक्ट लोकेशन आ रही है हमारे पास उसकी एक काम करता हो ना इसको मैं मार देता हूं तो यह गया तो यहां पर एक को मैंने मार दिया और कई सब को पता चल गया इसमें यही दॉर्षत में यहां पर यहां पर जल्दी चलो अगर अगर यह आँपर मैंने फोच्ट ने से पहले ही मार देंगे अभी नवह लोग पहुच जते हैं और मैं पीछे जा रहा हूँ वा भाई क्या हरकते कर रहा हूँ केट चूट जो भी है अभी ना यहां पर एकदम टॉफ लॉर पर जाना है में सीधा और इसका ओफिस टॉफ लॉर पर ही था उसने ऐसा कहा था अभी फिलाल यहां पर तो मैं पहुच चुक हूँ और वो जो लड़की है यही है यही है बाई सहब चलो यहां पर अच्छा हो मैं ने इसकी फोटो देखी उधी और मैंने इसको अभी पहचान लिया है तो कि यहां पर ने प्लाल मेरी किस्टीना से से बात होगी है और ये कह रहे है कि यहाँ पर जो आर्किमेडीज हो लेना स्केल्स फांडेशन कैंपस के उसी के अंदर जो है तुमें तीनों के तीनों AI सिस्टम जो है मिल जाएंगे तो नहीं फटा फटा में वहाँ पर पोचना है और ये पता नहीं कैसी सी जगह है मुझे ना समझ नहीं आ रहा कि यहाँ से मैं एकजिट कैसे होगा अभी फिलाल एकदम मैं भगदर मचा कर उपर तो आ गया था लेकिन जो नीचे वाले सिक्योरिटी गार्ड है ना मेरे सबसे पहले से थोड़ा सा शान्त हो गए है और गाइस सबसे बड़ी दिक्कत की बात है कि अभी ना हमें इस जगह से जाना नहीं है वो जो तीनों के तीनों इंटल है ना वहाँ पर जाकर हमें AI सिस्टम को कलेक्ट भी करना है फिर हम उसे लेकर यहां से जाएंगे मतलब कि अभी खत्रा जो है ना वो और भी जादा बढ़ चुका है और यहां पर दिखो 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 किसी ने दिख लिया भाई साब मुझे यही डर लग रहा था कि कोई मेरे को देखे ना अभी ना फटा-फट मैं चलता हूं आगे की तरफ में और यहां पर यह बिचारे डर के मारे बैठे पड़े है तो मुझे ना गाईस वो दिखो सामने वाली जो बिल्डिंग है ना उसके अंदर जाना है और अभी ना जल्दी जल्दी से हम लोग बढ़ते हैं आगे की तरफ में यहां पर ना सबसे वहले ना मुझे यहां से जागे कुछ नहीं करना सारे के सारे जो इंटल है वो collect करने है और अपना जो यह वाला mission है वो complete हो जाएगा यानि कि यह सारी की सारी जो चीज़ें हम लोग सीधा ले जाकर देंगे जेसे स्केल को और फिर जेसे स्केल हमारे लिए भी वैसे वाले ड्रोन बना देगा और यहां पर ना काई इस काफी सारे ड्रोन है जो कि मुझे देख सकते हैं और फिर बहुत ज़दा गड़ड हो जाएगी जो कि मैं बिल्कुल भी नी चाहता और यहां पर जल्दी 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 भाई इस तरीके से करूँगा तो मैं बहुत ज़दा पिटने वाला हूं इन लोगों से बाई मुझे यही डर लग रहा था कि यह लोग मुझे देखना ले और यहां पर से अभी मुझे यह जो चीज़ा नहीं से फटावर से इन्वेस्टिगेट करना है यानि कि जो AI की इन्फोर्मेशन है वो सारी की सारी अपनी पेंड्राइब में फोर्वर्ड करनी है तो चलो कि कौई भी गोली मार देगा मरें बूरी तरह जाते हैं अब भाई सार। आधी को गलंनी के तरफ से काफी सारे सौडर सारे और ऑदेख लो बॉग धिया ड्रोन ने मुझे मार दिआ तो चलो गाइस आज की इस वाली वीडियो में अगर आपको यह वाली वीडियो ची लगी हो दो फटवर्वर्ट से इस वीडियो चाकर लाइक कर देना चैनल पी नहीं तो प्लीज आज चांग को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और गाइसर थैंक यू सो मच फॉर 5 मिलियन सब्सक्राइबर्स और याग जिसेन मुझे इंस्टा पर फोलो नहीं कर रहें इंस्टा पे फोलो कर लो मिरसे बात करने के लिए डिस्कॉर्ट सर्वर्ट जोइन कर लो इंस्टा इन डिस्कॉर्ट दोनोंका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है तो आज किस वाली वीडियो में इतना ही मिलते हैं गली वीडियो में गुड़ बाइ।